प्रखंड क्षेत्र के चित्रगढ़िया गांव में विगत आठ तारीख से चल रहे क्रिकेट टूर्नामेंट का आज समापन हो गया। बताते चले कि प्रतिवर्ष चित्रगढ़िया की टीटी क्लब के द्वारा क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन किया जाता है, जिसमें दूर दूर से टीमें भाग लेती है। इस बार चार दिवसीय टूर्नामेंट में कुल आठ टीमों ने भाग लिया। अपने रोमांचक खेल से दर्शकों की खूब वाहवाही बटोरी। टूर्नामेंट का फाइनल मैच पिनरगढ़िया तथा युवा एकता क्लब बेनागढ़िया के बीच खेला गया, जिसमें पहले बल्लेबाजी करते हुए पिनरगढ़िया की टीम ने 15 ओवर में पाँच विकेट खोकर एक सौ पैंसठ रन बनाए। जवाब में बल्लेबाजी करने उतरी युवा क्लब बेनागढ़िया की टीम निर्धारित ओवर में मात्र एक सौ सैंतालीस रन ही बना पाई। विजेता पिनरगढ़िया की टीम को ट्रॉफी तथा पचास हजार रुपये नकद एवं उप विजेता टीम को ट्रॉफी और तीस हजार रुपये नकद पुरस्कार दिया गया। इस मौके पर समाज सेवी व व्यवसायी आदित्य गोस्वामी, पूर्व मुखिया सोमलाल हेमरोम, असद अंसारी, राजेश शाह ने खिलाड़ियों का मनोबल बढ़ाया एवं पारितोषिक वितरण किया। पूरे टूर्नामेंट मैचों में अंपायरिंग कर रहे कलामुद्दीन अंसारी तथा अर्जुन गिरी के आकृष्ट अंपायरिंग का नज़ारा पेश किया। टूर्नामेंट के सफल संचालन में टीटी क्लब चित्रगढ़िया के अध्यक्ष मुन्ना अंसारी, सचिव करण हेब्रेम आदि उपस्थित रहे।